दोस्तों रोबर्ट 2.2 का बॉक्स ओफिस कलेक्शन धमा के दार तरीके से चल रहा है लेकिन दोस्तों आपको बता दे इसी बीच बॉक्स ओफिस इंडिया से ऐसी खाबर आई है जिसको सुन कर आप थोड़ा चौक जाएंगे दोस्तों फिल्म 2.2 की नेगेटिव प्रचार किया जा रहा है इस बात की खबरे सामने आई है जिससे की फिल्म को 12-13 करोर का इफेक्ट भी जहलना पड़ा है दोस्तों आपको बता दे रमेश बाला ने बॉक्स ओफिस इंडिया का एक लेक आज रीट्वीट करते हुए इसमे ने लिखा 2.2 उस तरह की फिल्म है जैसी भारत के लिए शोले है तेलुगू इंडिस्ट्री के लिए बाहु बली है वैसे ही तमिल के लिए बनी है फिल्म रोबोर 2.2 भले ही इन फ्यूचर आपको रोबोर 2.2 जैसी फिल्म में और भी देखने को मिल जाए लेकिन 2.2 जैसा इस्टारडम यानि के रजनिकान जैसा इस्टारडम आपको कभी भी और कहीं नहीं दिखने वाला बॉक्स ओफिस इंडिया इसमें आगे लिखता है कि कई लोग इसका नेगेटिव प्रचार प्रसार कर रहे हैं जिससे की कम से कम 12-13 करोड का इफेक्ट इस फिल्म में देख इस तो आपको बता दें साथ ही में बॉक्स ओफिस इंडिया ने आगे ये लिखा कि ये नेगेटिव प्रचार करने वाले कहीं और से नहीं बलकि तमिल की तरफ सही है जो की बॉलिवुड इंडिस्ट्री से जुड़े हुए हैं बॉक्स ओफिस इंडिया का ये मानना है कि उनको शरम करने चाहिए कि 2.2 इतनी गर्वानविच करने वाली फिल्म है ऐसे फिल्म आज तक इंडिस्ट्री में नहीं बनी इसके बाद भी इसका इस प्रकार से प्रचार प्रसार किया जा रहा है जिससे कि इस फिल्म को एक्फ्रक्ट हो रहा है उन्होंने कहा कि रजनी का जैसा स्टार्डम कभी देखने को नहीं मिलेगा 2.2 एक बहतरी फिल्म है एक बेंचमार्क है जो कि अब मिटाये नहीं मिटेगा ये उन फिल्मों में सेट हो चुकी है जिसको लेजेंडरी तरीके से याद किया जिन्होंने तकता पलट करके रख दिया जिहां दोस्तों 2.0 क नेगटिव प्रचार प्रसार करने वालों के लिए बॉक्स ओविस इंडिया ने इतना बड़ा लेक लिखा और फिल्म के कलेक्शन की जानकरी दी और बताया कि तीन दिन में ही फिल्म बहतरी प्रदर्शन कर रही है और वर्ल्ड वाइड ये 300 करोड के पार कमा चुकी है और कर दोच्प बहाँ प्रचार भास बड़ कर दोहें है और बहाँ जगाट। प्रचार एम जा खर प्र।का वालों को नेग्टार प्रावकार फिल्म है और वालों बहाँ को भी में हैं